हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं Dr Avyakt Agrawal. मैं एक सीनियर पीडियाट्रिक कंसल्टेंट हूं और मेडिकल कॉलेज में फैकल्टी हूं और आज मैं आपको ऑप्थेल्मोलॉजी कैसी ब्रांच है ये बताने वाला हूं। मेरे बैच में मैं 93 बैच का एमबीबीएस हूं, एंटर हम 93 में किए थे और मेरे बैच में हर तरह की स्पेशलिटी के डॉक्टर्स हैं। कोई कार्डियोलॉजिस्ट है, कोई कार्डियोथोरेसिक सर्जन है, तो कोई न्यूरोलॉजिस्ट है, कोई न्यूरोसर्जन है, कोई opthalmologist है, कोई पीडियाट्रिशियन है, कोई प्लास्टिक सर्जन है। So many batchmates are there, ठीक है। उसमें से मैं बताऊं, मेरे बैच में सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल प्रोफेशनली, जो प्रोफेशनल टर्म्स में सक्सेस के जो पैरामीटर्स होते हैं, फॉर एग्जांपल पेशेंट्स में रिकॉग्निशन, अर्निंग और uh, लोगों की लाइफ में जो बदलाव ला सकते हैं, उसमें जो सबसे सक्सेसफुल हैं वह मेरे बैचमेट्स में opthalmologist भी हैं और दो opthalmologist बेहद सक्सेसफुल हैं। तो ऑप्थेल्मोलॉजी कैसी ब्रांच है, इस पर हम बात करते हैं। ऑप्थेल्मोलॉजी आप जानते हैं कि पीपीजी में थोड़ा पीछे उठती है। सर्जिकल जिन लोगों का इंटरेस्ट रहता है वो लोग भी थोड़ा पीछे लेते हैं और मेडिसिनल ब्रांचेज वाले यदि रैंक पीछे आती है तो ऑप्थेल्मोलॉजी को ऑप्ट करते हैं। क्यों है ऐसा, ये पीछे क्यों उठती है और क्या ये पीछे उठना डिजर्व करती है? देखो बच्चों, जो काउंसलिंग में आप लोगों की जो रैंकिंग बनी होती है ना, बहुत कुछ भेड़ चाल से बनी हुई होती है, कौन सी ब्रांच अच्छी कौन सी अच्छी नहीं, और आपको एक्चुअल में मार्केट का जो बाद में जो भी प्लेसमेंट का कोई भी अंदाज़ा नहीं होता है और ये एक दूसरे से सुन सुनकर रैंकिंग्स बन जाती हैं ब्रांचेस की, और जो कि सच से कई बार दूर होती हैं। और ये चैनल और मेरा एक्सपीरियंस आपको इसी में मदद करने के लिए है। तो ऑप्थेल्मोलॉजी पर हम बात करते हैं रिव्यू की। हम तो मैं इसमें क्या क्या बात करूंगा, पहले मैं रेजिडेंसी भी बात करूंगा कि कैसी होती है इसकी रेजिडेंसी, फिर हम बात करेंगे जॉब अपॉर्चुनिटीज़, प्रैक्टिस में पॉसिबिलिटीज, सैचुरेशन, इस तरह के जो आपके यूजुअल कंसर्न होते हैं अब्रॉड में अपॉर्चुनिटीज़, इन सब पर हम बात करेंगे और सेटलमेंट में क्या एक्सपेंडिचर आते हैं उस पर बात करेंगे। फिर आप अपना डिसीजन खुद लेना, इसके प्रोज एंड कॉन्स क्या हैं ब्रांच के, इस पर हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम आते हैं रेजिडेंसी का। तो तीन साल का एमएस होता है, आप जानते हैं, जब आप नीट प्रीपीजी निकाल लेते हैं, तीन साल के एमएस के दौरान में आप वेरियस आईज डिसीज को डायग्नोस करना, अलग अलग आजकल बहुत अच्छी डायग्नोस्टिक मॉडलिटीज आ गई हैं, साथ ही साथ में आई सर्जरीज करना सीखते हैं। आई सर्जरीज में मोस्ट ऑफ द सर्जरीज आप एक्सेप्ट रेटिना की जो very highly skilled newer surgeries हैं उनको छोड़कर बहुत सारा आप एमएस के दौरान सीख पाते हैं और बाद में एक दो साल तीन साल की और फेलोशिप्स या एसआरशिप करके आप अपने एक्सपीरियंस, अपने स्किल और कॉन्फिडेंस को और बढ़ा सकते हैं। जो सबसे ज़्यादा होने वाली सर्जरी आई में वो आप जानते हैं ब्रेड एंड बटर opthalmologist का है, वो है फेको इमल्सिफिकेशन, जिसमें लेंस रिप्लेस किया जाता है, क्योंकि कैटरेक्ट लगभग सभी को होना है, है ना। तो अब बात करते हैं कि ये रेजिडेंसी कैसी होती है। रेजिडेंसी यूजुअली कूल होती है in comparison to other clinical branches, for example मेरी अपनी पीडियाट्रिक ब्रांच जो कि बहुत हेक्टिक होती है इन कंपैरिजन टू ऑप्थेल्मोलॉजी। अन्य surgical branches like M S gynae, M S general surgery, M S ortho, ये बहुत ज़्यादा हेक्टिक ब्रांचेस हैं in comparison to M S ophthalmology. तो एम एस ऑप्थेल्मोलॉजी में तीन साल की रेजिडेंसी आपकी रिलेटिवली ठीक ठाक मतलब कूल जाएगी, आप बदहवास से नहीं घूमेंगे, जनरल सर्जन और गायनेकोलॉजिस्ट जैसी घूमती हैं <laughs> तीन साल के पीजी के दौरान में। वैसे मैंने ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट नहीं देखे। मैं एम्स में जब एसआरशिप कर रहा था पीडियाट्रिक्स में, तो मेरा जो बेस्ट फ्रेंड है वो है ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट। तो वो जब स्विमिंग पूल में डुबकियां लगा रहा होता था या बैडमिंटन खेल रहा होता है था, उस समय में ड्यूटीज़ कर रहा होता था पीडियाट्रिक्स में, क्योंकि वो ऑप्थेल्मोलॉजी में था। तो ऑप्थेल्मोलॉजी में क्योंकि इमरजेंसीज अन्य ब्रांचेस जैसी पीडियाट्रिक्स है या जनरल सर्जरी है उस जैसी नहीं होती, इसलिए लेस हेक्टिक होता है आपका। जो जो स्टेरॉइड्स और जो एड्रेनलिन रश होगा वो कम होगा, रिलेटिवली कम स्ट्रेसफुल होगा तीन साल की रेजिडेंसी। स्टाइपेंड सभी ब्रांचेस में सेम मिलता है, आप जानते हैं। अच्छे इंस्टीट्यूट या अच्छे मीन्स जो बहुत नामी इंस्टीट्यूट हैं या ऑर्डिनरी इंस्टीट्यूट हैं, उनसे फ़र्क करने, उन दोनों में क्या फ़र्क होगा? तो पीजीज यस डेफिनेटली यदि आपको इंस्टीट्यूट्स लाइक एम्स मिल जाते हैं, के ई एम टाइप के मिल जाते हैं, जो बहुत ही जहाँ पर नेशनल नेशनल रेप्यूट के जो इंस्टीट्यूट हैं, तो उनका एक टैग तो इम्पोर्टेंट होता ही है, वहाँ पर पेशेंट्स काफ़ी सारे होते हैं और आपकी फैकल्टीज़ भी अच्छी होती हैं। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि ऑर्डिनरी कॉलेज से, जो नॉर्मल स्टेट रन कॉलेज हैं या किसी प्राइवेट कॉलेज से आप कर रहे हैं तो आप एक बहुत अच्छे ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट नहीं बन सकते। ये मिथ है, क्योंकि हमारी जो मेडिकल लाइन है ये खरगोश और कछुए की रेस में से कछुए की तरह ज़्यादा है, जो कि कंसिस्टेंटली चलता रहता है वो जीत जाता है। ज़रूरी नहीं कि आप में स्पीड हो, आप कंसिस्टेंट हो, लंबी रेस तक आप यदि चल सकते हैं तो आप जीत सकते हैं। तो किसी भी कॉलेज से किया हो, बाद में जाके आप स्किल हासिल कर सकते हैं। आपको एक और इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ कि सर्जिकल स्किल जो होती हैं हम सब में अलग अलग होती हैं। जैसे कि हमारी ड्राइविंग स्किल अलग होती है, पेंटिंग स्किल अलग होती है, या हमारी सिंगिंग स्किल अलग होती है, या हम बैटिंग अलग अलग ढंग से कर सकते हैं। उसी तरह से सर्जिकल स्किल्स का स्तर और सीखने की क्षमता हम सब में अलग अलग होती है, जल्दी जल्दी पिकअप करने की। तो कई बच्चे जो हैं ऑर्डिनरी कॉलेज से जो सर्जन बनते हैं वो भी बेहद अच्छे सर्जन बन जाते हैं, बजाय इसके कि बहुत ही टॉप इंस्टीट्यूट से जो लोग सर्जरी कर रहे हैं वो वैसी सर्जरी सीख पाएँ, क्योंकि कुछ हद तक ये सर्जिकल स्किल्स जो हैं अंदर से गॉड गिफ्ट होती है। तो ऑप्थेल्मोलॉजी में जो एक डिसएडवांटेज है वह यह भी है कि जैसे मैंने अपने ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट फ्रेंड से भी बात की ये वीडियो बनाने के पहले, तो उसने बोला कि देखो ओनली फाइव टू टेन परसेंट लोग अच्छे सर्जन बन पाते हैं और बाकी नहीं बन पाते हैं उतना। इस वजह से सक्सेस का रेट आप जब देखते हो तो ऑप्थेल्मोलॉजी में फाइव टू टेन परसेंट लोग बेहद नामी होते हैं और बहुत कमा रहे होते हैं, और नाइन्टी टू नाइन्टी फाइव परसेंट लोग एक ऑर्डिनरी प्लेसमेंट में होते हैं। तो ये एक डिसएडवांटेज है ऑप्थेल्मोलॉजी का कि यदि आप टॉप एंड पर हैं तो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल होते हैं इस ब्रांच में। ठीक है, तो अब आते ही बात आपने एमएस कर लिया तो job opportunities, job opportunities relatively कम है पीडियाट्रिक्स या जनरल सर्जरी या गायनेकोलॉजी या जैसी ब्रांचेस की तुलना में ऑप्थेल्मोलॉजी में गवर्नमेंट जॉब्स कम है, प्राइवेट सेक्टर में भी जॉब्स रिलेटिवली कम मिलेंगे आपको। लेकिन इसमें यदि आप अपना सेटअप डाल सकते हैं, और इसमें जो एक और कांस्टेंट है वो ये कि आपके पास एक अच्छी फाइनेंशियल बैकिंग हो थोड़ी सी, यदि कुछ लैंड है आपके पास अपनी नेटिव जगह पर या कोई प्लेस है, या आप थोड़ा सा इन्वेस्ट कर सकते हैं और आप में सर्जिकल स्किल भी आपने अच्छी हासिल कर ली है तीन साल एमएस और दो तीन साल और काम करके, और आपके पास इन्वेस्टमेंट भी है, और उसके बाद ब्रांडिंग और एडवर्टाइजिंग दुनिया भर का वो लगता है। तो इसके बाद यदि देखूँ तो मैं one of the highest earning branches में रखता हूँ इसको मेडिकल की। मेरे जो एक वीडियो है हाईएस्ट अर्निंग ब्रांचेस वाला, उसमें बहुत सारे लोगों को आश्चर्य हुआ मैंने ऑप्थेल्मोलॉजी को उसमें हाईएस्ट पर रखा। लेकिन देखो क्यों high ophthalmologist one of the highest earning doctors होते हैं, उसका एक रीज़न ये होता है कि इनकी सर्जरीज बहुत जल्दी हो जाती है। एक फेको इमल्सिफिकेशन 10 से 15 मिनट में लोग खत्म कर देते हैं, तो एक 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 दिन में 10-10 सर्जरी करते हैं। मेरे जो बैचमेट्स हैं ये लोग 10-15 सर्जरी एक दिन में करते हैं, जो कि दूसरी ब्रांचेस में आप एक पर्टिकुलर एक पेशेंट से बहुत ज़्यादा चार्ज, सर्जिकल चार्ज नहीं ले सकते हैं आप। जित आ, आ, कि मतलब एक सर्जरी कर रहे हैं तो उससे एक ही से बहुत सारा मिलेगा। दस करते हो आप, यदि सपोज सपोज दस हज़ार भी एक सर्जरी का चार्जेस है तो दस सर्जरी में one lakh rupees per day ये लोग अर्न कर सकते हैं। वो पीडीज अलग हैं, ठीक है। तो इस तरह से इस वजह से ये यदि इसमें सक्सेस हासिल हो जाती है, सक्सेस कैसे हासिल होगी? सर्जिकल स्किल अच्छी होनी चाहिए, आपके पास कुछ इन्वेस्टमेंट की कैपेबिलिटीज़ होनी चाहिए, क्योंकि इन्वेस्टमेंट मशीन्स बहुत महंगी हैं और already competition, already establish doctor होते हैं, तो उनको बीट करने के लिए, उनसे कॉम्पीट करने के लिए आपके पास एक अच्छा स्टार्ट होना चाहिए। तो ये इसका कॉन्स भी बोलूँगा और प्रॉन्स भी है, दोनों है, फ़ायदा भी है नुकसान भी है, ठीक है। तो ये है आप one of the highest earning, job opportunities less हैं। अब बात आती है कि वो जो 90% जो उतने सक्सेसफुल नहीं हुए वो क्या करते हैं। तो ऐसा नहीं है कि वो बेरोजगार होते हैं, वो लोग भी एक डिसेंट अर्निंग कर रहे होते हैं, फैमिली रन कर रहे होते हैं और डिसेंट कूल ज़िंदगी जी रहे होते हैं। एक ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट एक लाख से, एक एवरेज ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट देखें तो एक डेढ़ लाख से तीन लाख रुपए महीने तक इजीली अर्न करता रह सकता है अपने एमएस करने के दो तीन साल के बाद, ठीक है। लेकिन यदि आप वो बन जाते हैं, टॉप के बन जाते हैं, तो अर्निंग का कोई लिमिट नहीं है, फिर क्रोर्स ऑफ में अर्निंग होती है। अब्रॉड में अपॉर्चुनिटीज़ अच्छी हैं, अब्रॉड में यूके में भी है और जो न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, यहाँ आप जाना चाहें वहाँ सब जगह ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट की नीड होती है। इनफैक्ट मेरा जो बेस्ट फ्रेंड जिसका मैंने जिक्र किया एम्स में, वो यूके में ही वेल सेटल्ड है और वहाँ पर सीनियर कंसल्टेंट है, ठीक है। सैचुरेशन की बात करते हैं।
पहले डिप्लोमास होते थे ऑप्थेल्मोलॉजी में, जिसे डीओएमएस कहते थे, डिप्लोमास अब खत्म कर दिए जा रहे हैं। तो अब एमएस हैं तो डिप्लोमा होने की वजह से तेज़ी से डॉक्टर्स बन रहे थे, हर दो साल में बन रहे थे। तो सैचुरेशन जिन भी ब्रांचेस में डिप्लोमा है उनमें तेज़ी से बढ़ा है, सैचुरेशन बहुत है। और क्योंकि इसमें सुपर स्पेशलिटी कम है, जैसे रेटिना एक सुपर स्पेशलिटी है, इसमें कॉर्निया है, एंटीरियर लेंस की सुपर स्पेशलिटी जो कि एमसीएच के रूप में नहीं होती, फेलोशिप्स के रूप में होती है ऑप्थेल्मोलॉजी में। तो इस वजह से हम देखें तो सैचुरेशन जो कोर बेसिक ऑप्थेल्मोलॉजी है उसमें अधिक है। इस वजह से भी, कंपटीशन की वजह से भी नए ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट को बहुत रिकग्निशन मिलने में टाइम लगता है, वक्त लगता है और काफ़ी स्ट्रगल भी रहेगा और साथ में उनको स्पेंड करने की कैपेबिलिटी होना चाहिए। लेकिन यदि ये फैक्टर किसी के पास है कि वो स्पेंड कर सकता है, फाइनेंसेस की दिक्कत नहीं है, तो ऑप्थेल्मोलॉजी फिर बेहद अच्छी ब्रांच है। इसको फिर नीचे रख कर नहीं देखना चाहिए आपको। इनफैक्ट एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूँ कि जो मेरे फ्रेंड का जिस जो मैं बार बार जिक्र करता रहा हूँ, उसको ऑप्थेल्मोलॉजी दिलवाने में मेरा हाथ बहुत था। मैंने उसको, क्योंकि वो ऑर्थो के ई एम मुंबई से या एम्स से ऑप्थेल्मोलॉजी दो उसको मिल रही थी, पीजी में उसकी ट्वेंटी एथ रैंक थी एम्स एंट्रेंस में, तो मैंने उसको के ई एम मुंबई की जगह, जो कि ऑल इंडिया प्री पीजी उस समय अलग होता था, वो उसमें ऑल इंडिया में उसकी I think top under hundred थी, सेवेंटी और नाइन्टी मैं भूल रहा हूँ रैंक, तो के वहाँ से ऑर्थो भी मिल रहा था के एम से या फिर आर पी सी जो एम्स से ऑप्थल, तो मैंने दिलवाया था और मैंने खुद ऑल इंडिया से ऑप्थेल्मोलॉजी ली थी। लेकिन मैंने फिर बाद में, क्योंकि पीडियाट्रिक्स मुझे आ, आ, मुझे जबलपुर में भी रहना था इवेंचुअली, तो ये छोटे शहरों के लिए भी एक अच्छी ब्रांच है पीडियाट्रिक्स। जैसे मेरी ऑप्थेल्मोलॉजी में दिक्कत यह है कि बहुत छोटी जगहों पर के लिए अच्छी नहीं है, मिडिल सिटीज़ होनी चाहिए जैसे जबलपुर, भोपाल या फिर मेट्रो सिटीज़। मेट्रो सिटीज़ में सेटलमेंट और दिक्कत होगा, वहाँ हालांकि जॉब्स मिल सकते हैं, बट मैं किसी भी डॉक्टर को पहले ये बोलता हूँ कि जॉब ओरिएंटेड माइंडसेट की जगह सेल्फ एम्प्लॉयमेंट का माइंडसेट आप रखकर चला कीजिए। उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में आपको मैंने शायद कुछ भी नहीं छोड़ा। रेजिडेंसी तीन साल कैसी होती है बता दिया, स्टाइपेंड बता दिया आपको, तीन साल के बाद क्या करना पड़ेगा, फेलोशिप्स होंगी, रेटिना में कर सकते हो और भी ज़्यादा एक्सक्लूसिव बनने के लिए, या और ज़्यादा फेको वगैरह का काम बेटर सीख सकते हो। तो इस तरह की अलग अलग जो फेलोशिप्स हैं वो करके अपने आप को एक एक पर्टिकुलर निश में ब्रांड वैल्यू आपकी एस्टेब्लिश कर सकते हो। क्लिनिक अपना और अपना सेटअप एक छोटा सा हॉस्पिटल बनाने की कोशिश करना चाहिए। कुछ इक्विपमेंट्स लगेंगे, इक्विपमेंट्स कॉस्ट ज़्यादा होती है, लेकिन वो लोग ना कई तरह के होता है आजकल, जैसे एक करोड़ का भी इंस्ट्रूमेंट है ना, तो वो ऐसा करते हैं एक करोड़ का इंस्ट्रूमेंट लगा देगी कंपनी, फिर वो पर पेशेंट आपसे कुछ चार्ज करती रहेगी रेदर देन की लोन। तो ऐसा ऐसे भी सिस्टम्स हैं, ये भी हो जाते हैं, ठीक है। तो यदि आप ऑप्थल लेते हैं तो बिल्कुल चिंता मत कीजिए, one of the best clinical branch है। इसमें सबसे ज़्यादा तेज़ी से एडवांसमेंट हो रही है किसी भी मेडिकल ब्रांच की तुलना में, क्योंकि इसमें बहुत सारा फिजिक्स इन्वॉल्व है। नहीं फिजिक्स है ना, तो फिजिक्स और का जो साइंस है वो पूरा का पूरा अप्लाई हो रहा है। इवन जो जर्मनी में अभी होल आई रिप्लेसमेंट जो आर्टिफिशियल आई तक बनाने लेने का वो लोग लगभग बनाने की वर्ष वर्ष पर हैं, पूरी आई भी रिप्लेस की जा सकेगी आने वाले समय में। तो इसमें बहुत तेज़ साइंटिफिक एडवांसमेंट है और यदि वो साइंटिफिक एडवांसमेंट से आप पेस से बने रहते हो तो आप बहुत अच्छा कर सकते हो। पेशेंट को तुरंत रिलीफ मिलता है, यदि आई में कुछ नहीं दिख रहा है, उसको कैटरेक्ट हो गया, कुछ भी हो गया, तो जल्दी से उसको रिलीफ मिलता है। सब एक बहुत बड़ा एडवांटेज ये भी है। तो 12 मिनट का हो गया वीडियो, जो भी क्वेश्चन हो आप नीचे पूछे। अगले वीडियो में मैं बताऊंगा रेजिडेंसी जब आप एंटर करते हो पीजी में तो कैसे करना चाहिए।